हेलो फ्रेंग्स, इम्मू फैक्स में आपका स्वागत है, दोस्तो आज की एकदम बढ़िया गुड न्यूज मिली है दोस्तो टिक टॉक वाली सोचा पहले ये आप लोगों तक पहुंचा देता हूं करके तो इधर पर जबसे इंडिया की गवर्मेंट ने नोटीस के जरीए से ये बता है, आप पर जो बैन है ये कंटीनिव रहेगा करके सारे चाहिनीज कमपनी इसको उस समय से बाइट डैंस बहुती तेजी से काम कर रही है और जल्द से जल्द अपना जो इंडियन टिक टॉक बि ओन करती है, तो ये नीज बहुती ज़ादा वारेल होती जारी है दूस्तों अभी धर फर ये कहा जा रहा है कि इन्होंने अप्रोच किया है और Glance ने भी इसको respond किया है करके कहा जा रहा है दोस्तो अब एक बार ये sale complete हो गया तो लगता है दोस्तो लगबद TikTok इंडिया में वापस आ जाएगा जो की बहुती अच्छी news है दोस्तो इस पे धेर सारे detail मिलें दोस्तो सोचा मैं point to point आपको explain कर देता हूँ सोचा मैं 6 different points इस news में लेका है जो बहुती जादा important है जिसकी knowledge आपको बहुती ज़्यादा जरूरी है ये 6 points मैं आज आपको explain करूंगा जो बाकिकी news है ज्यादा उतनी important नहीं दोस्तो पर आपकी knowledge के लिए जो बहुती जादा जरूरी है ये 6 points आपको मैं डीटेली explain करने वाला हूं दोस्तों तो चलो friends चलते हैं अब इसके सारे details पे दोस्तों इसके details पे जाने से पहले मेरे जो भी Facebook पेज के viewers हैं और जो मेरे Instagram के viewers है इनसे एक छोटी request है आप जो इसमें Instagram में और Facebook में मेरी videos देखते हो इनसे request है कि आप मेरे YouTube चैनल को subscribe कर ले क्यूं जी देर हो जाईगी आपको news मिलने में तो बहतर है आप YouTube पे देख सकते हो मेरे videos पहले तो मैं क्यूंकि फास्ट अपडेट YouTube पे करता हूं तो यह मेरी छोटी request है हमारे सारे family members के लिए तो चलो friends अब बात करते हैं एच 6 points पे तो पहले बात करेंगे दोस्तों जब से इंडि जो कोई company आगे नहीं आई किसी ने अभी तक उनकी particular जो opinion है यह बताया ने पर bite dance जो है जो TikTok और Hello की parent company है जो इन्होंने भूदी तेजी से इधर काम करने की कोशिश किया जो इन्होंने clearly अब यह बताया हम लोग हमारा जो TikTok इंडिया का business है यह बहुत ही तेजी से sale करने की reports है जोस्तों यह कल दो फेर में update हुए ते सोचा यह आपको बता देता हूं करके अब इधर पर इन्होंने यह कहाया जोस्तों हम लोगोंने कही सारे companies को approach किया पर नाम से एक particular company बताया जोस्तों जिसका नाम है Glance जो की already Raposo की parent company है और Glance की parent company होती है जोस्तों Inmobi करके इधर पर कहा जा रहा जोस्तों जोकी एकदम बढ़िया software company है और सब में बहतर company रहेगी TikTok को खरीद के चलाने में करके इधर पर कहा जा रहा है वो इसलिए क्योंकि already इनके पास एक TikTok का revival app है Raposo करके इधर पर कहा गया जोस्तों जोकी बहुती अच्छी news है जो company already एक app को चला रही है दूसरे similar app को बहुती आसानी से चला सकती है जोकी एकदम नामदार पुरे world का नामदार app है इसको भी चला सकती है आसानी से खरीद भी सकती है करके इधर पर reports आया जोस्तों सोचा ये आपको बता देता हूं करके तो ये था दोस्तों पहला point दूसरा बात करेंगे दोस्तों ये sale का approach किस से भेजा गया था करके पूचा तो इधर पर बताया गया दोस्तों जोकी soft bank एक Japan की multinational बहुती नामदार company है दोस्तों पुरे world में इनके shares है ये इतनी बड़ी company है और tiktok में भी इनके धेर सारे shares है byte dance में ये भी एक investor है तो ये company आगे आईए आग से नहीं दोस जिनके ये जो भी अब समझो दोस्तों जब से US में problem हुआ है जो कि Zang Gaming है TikTok के CEO ये उदर पे busy हो गये तो जो भी Indian business का मामला है दोस्तों ये soft bank के जरिये से handle किया जा रहा है उस समय से लेके आज तक तो आज भी ये जो approach भेजा गया है Glance की company को ये soft bank ने भेजा है दोस्तों soft bank एक बहुती बड़ी multinational company दोस्तों जिसका headquarters होता है Japan में और इनके founder और CEO है दोस्तों Masha Yossi Sun मैं इस पे already धेर सारे videos बना चुका हूँ दोस्तों जो की soft bank है इस पे मैं already धेर सारे सारे समझो दोस्तों 4-5 videos पूरे डीटेली बना चुका हूँ तो मैं इधर पर बड़ा explanation जरूर सकती है दोस्तों अब इधर पर जो भी Indian business का जो भी deal है sale होना है दोस्तों यह सारे का सारा handle किया जाएगा soft bank की site से क्योंकि soft bank का बहुती बड़ा share है Indian business में करके इधर पर कहा गया दोस्तों दूसरे point में अब तीसरे point पर बात करेंगे दोस्तों अब जो भी समझो यह media के persons थ आते थे कि कान से पता चला कई से पता चला करके तो इन्होंने बताया जो भी इस matter से familiar persons है यह जो deal से familiar persons है जो अपरोच किया था उस समय में मौझूद थे इन्होंने इस चीज़ को डीटेली explain किया है करके इधर पर बताया जाता है दोस्तों Bloomberg के news reporters से करके इधर पर बताया ज सकते क्योंकि इसको national security risk माना जाता है तो हम लोग इसको mention clearly नहीं कर सकते करके इधर पर कहा गया दोस्तों तो यह था दोस्तों तीसरा पाइंट चोटे पाइंट पर बात करेंगे दोस्तों export control rule दोस्तों export control rule बहुती ज्यादा important है TikTok के point of view के लिए आपके लिए हमारे लिए सब के लिए एक बार यह deal complete हो जाती है बस इंडिया में करके नहीं US में भी complete हो जाती है यह rule बहुती ज्यादा important होगा दोस्तों क्यों मैं आपको डिटेली explain करता हूँ export control rule recently जब US ने मजबूर किया था bite dance को के TikTok का business जो है हम लोगों को sale कर दो और हम लोगों commission दे दो उस रवे में चाइना की government ने angry में समझो गुस्ते में यह decision लिया था और एक नया rule लागू किया था जिसका नाम था export control rule अब एक बार यह rule लागू कहां पे होता है आपको मैं detail explain करता हूँ एक बार कोई भी आप समझो Chinese आप सेल कर दे तो foreign country को जैसे के US को इंडिया को अस्टेलिया को कही भी लेके चलो कोई भी country को एक बार मैं sell कर देता हूँ foreign country को तो मेरे लिए पहले एक बार जैसे ही sell complete sell की बाच्चित complete हो जाती है तो further move करने के लिए export control rule मायने रख करके इधर पर clearly mention किया है तो इस पर मैं already dear सारे videos बना चुका हूँ आप चाहिए तो मेरे previous videos पर भी देख सकते है इस पर बहुत ही लंबा explanation मैं दिया हूँ जो भी detail है पूरा detail ही explain भी किया हूँ आप चाहिए तो मैं इसके links भी मेरे description में देता हूँ आप इधर से भी चाहिए तो ये चीज़ देख सकते हूँ तो इधर पर ये कहा गया दोस्तो अब इधर पर एक और चीज़ सब में बड़ी चीज़ यह दोस्तो बस एक साइट से नहीं दोनों साइट से approval चाहिए अब इंडिया है इंडिया एकदम freedom country है तो इधर कोई भी आ सकता है कोई भी जा सकता ह पर अब जो tik-tok की बात चल रही है इसके लिए इंडिया का भी permission बहुती ज़्यादा जरूरी है टिक-tok की deal complete होने के लिए करके इधर पर कहा गा रहा है दोस्तों कि यह एक national security threat है और border पर जो problem चल रहा है इस चीज़ को लेके बहुती ज़्यादा जरूरी है अब दोनों सा जा रहा है दोस्तों जो कि export control rule करके कहा हो जाता है तो तो यह था दोस्तों चोटा पॉइंट पाचवा पॉइंट अब बात करेंगे दोस्तों अब रही बाद दोस्तों सारे reporters ने ट्राइ किया था Softbank से ByteDance से और Glance और Inmobil इन सारे कंपनियों से पूछने के लिए क्या ये deal कहां तक पहुंची है कितने दूर तक गई है करके तो किसी ने इस पे comment नहीं दिया दोस्तों किसी ने इसका जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा पर एक particular बंदा इस पे जवाब दिया था कहा था कि हम लोगों को इसका permission नहीं है जो भी deal चल रही है ये private है हम लोग publicly बताने सकते क्यूंके last time हम लोगोंने airtel को reliance industry को और धेर सारे companies को approach किया था जब हम लोगोंने इसको बताना चालू किया तो आगे की company ने इसको खरीदना बंद कर दिया था तो हम लोग इसका जवाब किसी को दे नहीं सकते ये totally एक private बात है publicly बताने का permission नहीं है क्यूंके हम लोग इस sale को risk में डालना नहीं चाहते जैसे ये deal पूरी तरह से complete होता है कि permission मिल जाएगा तभी हम लोग बाहर बता सकते है उससे पहले किसी को ये चीज़ बता नहीं सकते करके इधर पे कहा गया दोस्तो तो ये था दोस्तो पाच्वां पाइंट आखरी point है दोस्तो सब में बड बड़िया software company है और ये tik-tok को लेके आसानी से चला सकती है क्योंकि इनको इसमें particularly experience है और जोरुद पढ़ने पर प्रोपोसो और tik-tok को merge करके भी चला सकती है करके इधर पर कहा जाना दोस्तो जो कि बहुती अच्छी बात है तो चाहें सारी चीज आप लोगों तक तो ये थी दोस्तो आज के हमारी वीडियो वीडियो देखने के लिए धन्यावाद फ्रेंड्स बाई